हेलो हाई मैं विवेख और आज की वीडियो में भाई हम बात करेंगे टेक्टर की बेटरी के बारे में क्योंकि अभी जैसे आपको बता भाई ठंड चल रही है तो ठंड में इनकी बेटरी में काफी जादे दिक्कत होती मतलब यह सेल्प नहीं उठा रहा है इसे मैंने चार्ज भी लगवाई थी सारा कुछ आपको वरेंटी वरेंटी का जो भी होता है वो और आगे बाता हूंगा वीडियो में इसमें कंपनी आपको देती है नब्बेंपेर की बेटरी साहराज में आट सो बाजपन में अभी इसम आप सुबह चालू करोगे तो फिर स्टार्ड हो जाएगा अभी इसको आप जुगाड से कैसे चालू कर सकते हो जैसे आप एक या दो बंदे है यह धकना तो है नहीं अभी यहां तो खेर धक जाएगा लेकिन ऐसी सुचवेसन है कि भाई आप इससे धका नहीं सकते तो किस आप इससे जुगाड से चालू कर सकते हो सबसे पहले मैं अगर आपको सेल पमार के बता हूं अभी सुबह से भी इसको एक भी बार स्टार्ड नहीं किया आपने यह देखो भाई सेल पनी लिया आप इसका जुगाड क्या है यह जो एर क्लीनर होता है अपना ओयल वाट इससे दखाने की जर्बत नहीं पड़ेगी और सौराज में तो मैंने काफी स्टार्ड करके देखा इसके उपर यहां पर अगर आप हाथ रखोगे यहां पर मतलब इसके अंदर एर नहीं जाना चाहिए अगर यहां से आपका सिस्टम अगर ढीला है मतलब यह जो क्लाम है अ थोड़ा सा फिरटाना है अभी देखो मैं मार रहा हूं सेल्प यह देखो भई यह हो गया स्टार्ड यह बिल्कल मतलब आप जुगार से कर सकते हो कभी इसके पीछा गट रोली रोली लगी हुई है और आप धका नहीं सकते तो वहां पर आप उस कंडिशन में इस तरह से च जालू कर सकते हो वेटरी और आप एक और चीज देखिलो आप इसको यहां से पता चल जाएगा कि अपनी बेटरी चार्ज हो रही है यह दखो अगर यह बेटरी चार्ज नहीं होती तो यह माइनस के तरफ जाता प्लस के तरफ नहीं जाता अभी टेक्र स्टार्ड है मतलब प्लस की तरफ जा रहा है लगए इसका मतलब टेक्टर का अल्टिनेटर बढ़िया है यह अपना जो करेंट है वो बना कर बैटरी को चार्ज कर रहा है लेकिन बैटरी हो चुकी थोड़ी सी पुरानी बैटरी कम चली इसे पहले मैं बाहर निकालता हूं उसके बाद में बात कर निकालते हैं इसकी बैटरी यहां से आप देखो तो यहां पर आप देख सकते इसकी जो बेटरी है वो भी इसकी भी खोल दिये इसकी भी खोल दिये और इसकी है वाई 36 महीने की वारांटी एक्साइड एक्सप्रेस की जितनी भी अपनी बेटरी है उनकी 36 महीने की वारांटी आती है और फुल गरांटी आपको मिलती है भी 18 महीने की 18 महीने के अंदर अंदर यह खराब होती है या कुछ भी होता है तो आपको बेटरी बदल के दी जाती है इसके बाद 36 महीने तक अगर 18 महीने के बाद इसमें अगर कोई प्रॉबलम आती है तो इसमें आपको रिपेर करने का होता है तो इसमें क्या भाई आपको जो इसके अंदर पानी डाल के दे देते हैं बाद में ये चार लगा कि आपको वापस कर देंगे बाकि इसके साथ कुछ नहीं होना सिर्फ 18 महिने के अंदर अंदर होता है तो आप इसे चेंज करवा सकते हैं जैसे मैंने भाई बुलेरो की करवाई थी यही सेम बेटरी उसमें भी उसकी अगर मतलब उसकी यह खराब हो ग और वहाली बेटरी भाई पूरी नहीं पड़ी है और यहालात के ही यह क्योंकि मैंने इससे बहाँ पे चोड़के आ तो उन्होंने इसको चार्जबार 강ने लगार आई परानी दिख रही है तो नहीं दिख रहीैं अपनी जबकि इसराये मैंकीन आफ मेहीं बाई देखो एक लीटर के आती है 20 में और 50 रुपे में दो लीटर पांच लीटर चाहिए होता है इन बेटर में जितनी भी बेटरी होती है से मापका ये पानी डलता है इसको निकाल लेते हैं पहले बाहर और एक और देखा भाई जिन टेक्टरों में फ्रेंट में बेटरी आ ैने पहले इसमें दालेंगे यहां पे भी आप देखोगे ना तो इसमें ग्रीन लाइट चल रहा है मतलब आपके बेटरी ओके तो दिखा रहा है लेकिन सेल पर नहीं उठा रहा है यह देखो भाई और अगर यह कम चार्ज होगी तो आएगा वाइट और अगर बेटरी इस चार्ज बाटर कम है तो यहां पर आ जाएगा आपका रेड लाइट इसमें भी सेम सिस्टेम है इसका लाइट और तेज लग रहा है तो इसके अंदर पानी डालेंगे और इसको उसमें डालता हूं फिर आपको दिखाता हूं तो भाई अभी टेस्ट के लिए इसमें रखिया अपने हंड्रेड एंपियर और इसका सेल पमार के देखते उसमें तो आपने देखा था खीं खूब चली नी रही थी अभी इसमें अभी इसके अंदर बटर केक कर लेंगे इसके अंदर इसको पूरा खूलने के बाद आज पानी कम होगा तो डाल देंगे इसको खूलना शिक्का लगेगा एक रुका वाला और उसके बाद में यहां पे यह देखो इसका भी कुछ करता है पेंट देखेंगे अगर अपने प तो अभी इसके अंदर पानी डाल रहे है और यहांसे अघर आपको इतनी खली दिख्रहा है और आप सोच रहे हो कि इसमे कम लगेगी लेकिन इतना पानी पूराशक अंदर चला गया अभी और खाली है यह दो तीन तो इसका मेंटनेंस कि अगर बात करें दो इसमें मेंटनेंस कुछ नहीं होता सिर्फ आपको पानी डालना होता है जिससे आपके बैटरी की लाइफ बढ़ियां रहे यह कम चलता था इसमें पानी कम था तो भाई इस पेटरी का कुछ भी नहीं हुआ ह यहां प्रििस्मक के अंदर हम डाल रहे हैं पानी और इसको फिर फिर यह उपर लगाते हैं आट सो पचपन के उपर फिर देखते हैं यह अपनी काम करेगी या नहीं इतना पानी चला गया इतनी सी, उसे मतलब हाली में यह भिल भरा गया और आप देखो, दोनों का यही हाल है इसको साप करके मैं अभी इसके अंदर paint करने वाला हूँ, क्योंकि अगर paint नहीं करेंगे तो यह तो और जाद बेकार होता जाएगा और पूरा गल जाएगा, साथ मैं आप इसमें oil लगा दो, इनमें, तो इसमें carbon नहीं आता है, जिसे हाँ, देखोगे न, यह oil के कारण बहुत काम आया है, तो यह फिर आपका sale plan में भी कहीं न कहीं problem होती है इनको कस देते हैं, इसके बाद में फिर आपको दिखाता हूँ, मैं सोच रहा हूँ, इसके उपर paint कर देते हैं दोनों के उपर, इसकी भी हाल देखोगे, यह अलक से लगाया था, भाई, बहुत से भाई, इसका भी पूछते हैं, कि यह आपने कहां से लगाया है, यह सावराज का नहीं है, यह बाहर से साथ लगाया हुआ है, काफी टाइम पहले लगाया था, इसकी बेटरी अगर आपक जादी थी, और पीछे रखके कोई मतलब भी नहीं था, इसलिए यहाँ आप इसको कर दी है, तो भाई, अभी इसको मैंने रेतमाल से फूरा साफ कर लिया है, अब इसके बाद मैं इसके उपर अपना जो अपने पास यह पेंट रखा है, इसकी बहुत भाई कीमत पूछते ह काफी सारी वीडियो बना चुका हूँ, प्राइस भी आपको दिखा चुका हूँ, इसके उपर लिखा है, हाँ, 399 यह लिखा है, 400 रुपे में यह मिलता है, कंपनी से ही मिलेगा, ओरिजिनल, तो इसके उपर यह वाला पेंट करते हैं, पूरे पेंट नहीं करने वाला तो भाई अभी यहाँ पर आप देखोगे, इतने के उपर हो चुका है, पेंट इधर भी सारा मेंने कर दिया है, लेकिन यह में जगा आपनी रह गई है, और अपना जो पेंट था, यह भाई समय हो गया, खतम, दिखा हूँ, आपको चला कि इदे को बस फिस फिस कर रहा है, बाकि इसके अंदर कुछ नहीं है, पेंट अपने पास दूसरा भी है, लेकिन यह इतना मजबूत, मेरे को लगता नहीं क्योंकि यह बाहर से लिया था नकली, इससे अच्छा तो ओइल पेंट इसके उपर में कर दूँगा, फिलाल होने वाली है, साम तो मैं सोच रहा हूँ सारा सिस्टम इनके अंदर लगा देते हैं, उसके बाद में फिर कभी से खोल के कर देंगे, सबसे अच्छे अगर आपको बताओं ताब इस तरह की भाई ट्यू इसके नीचे रग दे, ताकि इसका जो पानी है वो यहां कहीं से निकल जाए, तो इस तरह का आप ट्यू लग आपके लोहों के उपर ही पानी गिरेगा, अगर यह वाला सिस्टम देदे, पलास्टिक वाला तो बहुत बढ़िया है, ताकि यह कहीं से भी पानी निकल जाए, और इसमें गलावट ना लगे, फिलाल इसको कस देते हैं, और 90 MPR की बेटरी से इसको चालू करके देखते हैं जालू होगा या नहीं, तो बैटरी के पानी के कारण कारबन पकड़ती है, अब ही अगर आप यहां से देखोगे, मैंने अभी अभी धिवाण दिया, यहां से देखोगे, तो इसमें पानी यहां से आता है, एक बढ़र आड़ी कर, और आएगा, आड़ी करना इसको, यहां अब इधर से आ गया यह आ गया पानी भाई तो इसका भी एक इलाजी यहां से आप सीधी नली लगा दो जो अपनी ओबर वाली होती है यहां से और दोनों साइडों से बाहर निकाल दो तो भाई बेटरी वोक्स अपना सड़ेगा ही नहीं देखते हैं अगर मेरे को इससार आज यहीं से निकालती है यहां से और यहां से तो इसको मैने कुछ तरहसे लगा दिया अब जब यह टेक्टर में लगेगी तो पहले पानी यह वही की फेकती थी यहां से पूरा भरा जाता था अब मैं नली को निकाल दूँगा बाहर यह कितना ही पानी फेके है अपने ट लगा दिया है बाकि उपर लगाने के बाद भी मैं मतलब दिखाऊंगा तो यहां पर आप देखोगे तो अपनी दोनों साइड़ों की बेटरी हो चुकी यहां पर गई भाई अपनी 100 एंपियर और इधर आ गई अपनी 90 एंपियर दोनों कर दिया अभी दोनों का सिल्फ भी मा काड़ दिखाऊं तो भाई यह दो मैंने इसको काफी लंबी रखी है और यहां से पानी भी आ रहा है देखो इसको चाहो तो आप यहां से काड़ दो लेकिन मैंने इसको फिलाल तो छोड़ दी है दूसरी साइड की यहां से भी पानी आ रहा है जितना भी ओपर आपका होग तो मोडनी रही है इस तरह से इसे थोड़ी थोड़ी काट देंगे तो यह दिखेगी भी नहीं अलग से बाकि यह दिख भी जाय तो कोई प्रॉबलम नहीं कि उतनी तो यह अपनी बैटरी को बचा देगी यह तो पुरा पानी इसके अंदर ही जाना था अभी इसका सेल्फ मार के देखता हूँ और आप पूछे कि भाई बैड़ी बेटरी डालने से क्या प्रॉब्लम है तो मेरे को नहीं लगती कि आएगी खास कर सहराज में कि इतना बड़ा इसका सेल्फ होता है कि इसको कोई तकलीब नहीं है मैंने दोनों में मतलब बेटरी इदर उधर करके देखिए इनको आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुई इसका सेल्फ एक बार खुला है बस एक बार क्योंकि इसकी जो आते हैं अंदर के सिस्टम वो घिस घिस के खराब हो गया तो इसके अंदर पानी चला गया था एक बार खुला है 2011 मोडल है और इसका मैंने एक बार खुला है बाकी कितनी बार खुला है मेरे को नहीं पता एक बार आप सेल्फ भी मार देख लेते दोनों डिक्टरोंका तो यह कि अच्छा भी चालू यह भा बैज यह भी हो गया श्टर अब इसकी बार ही है इसको भी इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद थेंक्यू सो मच